नमस्कार दोस्तों आज हम बनाएंगे रस्मलाई सूजी से सीम ऐसा ही अगर मेरा वीडियो को आपने सब्सक्राइब ने किया प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे और वीडियो लास्ट तक देखिए कोई स्टेप मिस ना हो चलिए बनानाय स्टार्ट करते हैं पैन हमारा गरम हो ना है इसमें 4 टेबिली स्बून सुजी ऐड़ करेंगे जिस चमज से खाते हैं उसी चमज भी टेबिली स्पून कि सुझी ऐड़ करना है खाने वाला चमज से ही आप ले सकते हैं और ऐसे चलाना इसको एक मिनट के लिए रोस्ट करना है इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है मेंडियम फ्लेम पे ही रोस्ट करना है और सुजी का कच्छा पर निकल जाए सौंदी खुसबू आए देखिए फ्रेंट्स इतना बढ़िया इसमें से खुसबू आ रहा है दूद डालने पर यह हाफ लिटर हमने दूद आड़ किया है और ऐसे चलाए और अब फ्लेम को हाई कर लिजिए जब गाढ़ी हो जाए थोड़ा तो फ्लेम मेडियम पकर सूजी में चीनी टू डिवेल स्पून डाल लेना है और टेस्ट के कॉटिन अपना कम या ज़्याधा कर सकते हैं यह थोड़ा सा इलाची पॉडर डाल की और ऐसे चला लेना है सूजी में सूजी हमारा गाढ़ा होने लगा है इसका मेडियम फ्लेम करेंगे और ऐसे चलाते रहेंगे, छोड़ना नहीं है, नहीं तो चिपकना शुरू हो जाएगा नीचे से, देखिए फ्रेंट्स, यह काफी गाढ़ा हो गया है, इसको और गाढ़ा करेंगे, पैन हमारा छोड़ दे, यानि सुजी हमारा अच्छी तरह से हो जाएगा, तो पैन नीचे से छोड़ देखिए फ्रेंट्स, अभी छिपक रहा है, देखिए अब छोड़ना सुरू कर दिया, वेटर हमारा हो गया है, इसको बाउल में निकाल लेंगे, और 50% ठंडा करेंगे, 50% गरम रहेगा, तब ही इसको हम बनानाय स्टार्ट करेंगे, फ्रेंट्स, चलिए रबड़ी बनान स्टार्ट करते हैं, एक लिटर दूद, काउ मिल्क है, इसको अच्छी तरह से उबाल लेंगे, उबाल के थोड़ा कच्चा दूद है, थोड़ा ज्यादा उबाल लेंगे, काफी गढ़ा भी है, इसमें चार चमच, चीनी एड़ करेंगे, देखेंगे, अपनी टेस्ट के कॉड़िंग, कामिया ज्यादा चीनी कर लिजे, और इसको अच्छी तरह से उबाल लेंगे, इसमें केसर धागी एड़ कर रहे हैं, आपके पास नहीं है, तो फूड कलर एड़ कर लिजे, ऐसे चलाना है, चलिए फ्रेंट्स, अब फ्रेंट्स ये 50% हो गया है, देखिए 50% ठंडा हो चुका है, ये बिल्कुल हाथ में नेची पक रहा है, और ये घी है, घी के साब, हाथ में लगा के तब बनाना है, ज्यादा घी की जरूरत भी नहीं है, एक दो बार लगाएंगे, उसके बाद खुद ही बनना है, स्टार्ट हो जाएगा, देखिए ऐसे गोल-गोल करना है, और जो दूद हमने बनाया है, उसी में डालना है, इसको एक बार सारा बना लेंग और साइड कर लेंगे, सारा ऐसे ही बना लेना है, दीखिए फ्रेंट्स, एक साइज का पूरा बना है, कितना इस पौँजी बना है, इतना बना है, चलिए दूर्द हमारा काफी उबल चुका है, इसमें डाल लेते हैं, सारा रबड़ी में ये सूजी का जो गोल बनाया है, स तारा डाल लेंगे और इसको ऐसे चलाना है डाल के कल्चे से नीचे के तरफ चलाना है देखिए फ्रंट से ऐसे देखिए कितना पर्फेक्ट बना है दो से तीन मिनट तक इसको पकाना है ज्यादा नहीं दो मिनट हो गया है चलिये हम गैस का फ्लेम बंद करते हैं यौश एक्जर्ब करते हैं इसमें नीक्रा इसचर्ब से आपको दिखा रहे हैं देखिए फ्रेंट्स ये सूजी क्या रस्मलाई बनके हमारा रेडी हो गया है ये कितना पर्फेक्ट देखने में लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है बिल्कुल पता नहीं चलता है ये सूजी का बना हुआ है अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगी तो कॉमेंट बक्स में जरूर लिखिए और क्या खाने का मन कर रहा है वह भी लिखिए और वीडियो सेर किजिए फ्रैमली के साथ प्रैंड के साथ देखिए फ्रेंट्स कितना स्पांजी बना है थैंक्यू दोस्तों